खबर क्रिकेट के मैदान से हैं जहां एक अक्टूबर से शुरू होने वाले रंजी सत्र के लिए राजस्थान टीम का ऐलान हो गया है जहां पहले दो मैचों के लिए टीम की कप्तानी अशोक मनेरिया को सौबी गई है वही पीट की चोट के कारण पंकत सिक को बाहर रखा गया है और टीम की उपकतानी विनीत सकसेना के हाथ में रहेगी अगर बात करी जाए नए चेहरों की तो इस बार टीम में दो नए खिलाडियों को जगे मिली है जिसमें अर्जे सिंग कूकर और नाथू सिंग शामिल है इस टीम के साथ ही अंदर-19 टीम का भी ऐलान हो गया है जिसमें कप्तानी महीपाल को मिली है आपको बता दे कि एक अक्टूबर को राजस्थान का पहला मैच दिल्ली से है तो किस तरह परहशानिया और प्रैक्טिस के लिए क्यूकि एक इसरे लबबे समय बात किलाड़ि वापस आए है तो सोचने वारी है कि तो पहले किस सरे से लेते हैं फिर यहां मैंने चिस प्रinkंगा नहीं हमें चिकले के लिए ग्याए प्लादे पुरिश दिन से काफे इतना के लिए पहला मैच अदिली से है तो उस तीम को लेके खास तेयारी है क्योंकि इसमें गौतम गंबीर उन्नुक चंड जैसे खिलाडी है जी टीम की बात यह तो मुझे उनका कुछ आइडिया नहीं कि क्या टीम है लेकिन अगर हमको जीतना है तो अच्छी क्रिकेट खेलनी है फिर उनक सब्सक्राइब करने लिए तो यह तैशुक मने रिया है जिनका पर द्यान देंगे कि जितना सब्सक्राइब करें चलते रहे लास तक तो ज्यादा इसी रहेगा चली बहुत शुक्री हमसे बाच्छीत करने लिए तो यह तैशुक मने रिया है जिनका कहना था कि किसी के प्लेयर के जाने से टीम को कोई फरक नहीं पड़ता और इस बार भी राजस्थान अच्छा परफॉर्मेंस देगी कैमरा परसन अंगेत के साथ प्रशान शर्मा फर्स्ट इंडिया न्यूस जैपूर